सो हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Pharmaceutical Packaging के बारे में कि Pharmaceutical Packaging क्या होती है, क्यों ज़रूरी होता है ये Packaging करना, किसी भी ड्रग को Packaging करने के लिए क्यों ज़रूरी होता है, कितने टाइप के Packaging होते हैं, ये सब के बारे में आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो पहले हम लोग Packaging के डेफिनेशन देख लेते हैं, कुछ डेफिनेशन उसके बारे में। तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि after the manufacturing of drug it is essential that this should be stored properly. The stability of drug during the storage depends on the so many factors and proper packaging is one them. मतलब इसमें यह बोला जा रहा है कि जैसे मैन्युफैक्चर करते हैं, किसी भी ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो उसमें कुछ एसेंशियल रहते हैं स्टोर करने के लिए, उसमें प्रॉपरली उसको स्टोर किया जाता है अच्छे से, है ना। तो उसके स्टेबिलिटी, जो ड्रग की स्टेबिलिटी रहती है, है ना, जैसे फार्मूलेशन करते हैं किसी भी ड्रग की, तो उसके स्टेबिलिटी को रखने के लिए, उसके स्टेबिलिटी को बनाए रखने के लिए हम लोग उसमें क्या करते हैं, Packaging करते हैं, उसको स्टोर करके रखने के लिए उसमें Packaging करते हैं। तो उसके कई सारे फैक्टर्स हैं Packaging करने के लिए, प्रॉपर Packaging के कई सारे उसके फैक्टर्स हैं ना, अलग अलग। तो इसमें Packaging के बारे में ये बोला जा रहा है कि नॉर्मली जैसे किसी भी ड्रग की फॉर्मुलेशन की जाती है तो उसके बाद जैसे उसको पैक करना रहता है, उसको स्टोर करना रहता है, उसके स्टेबिलिटी को मेंटेन रखा जाता है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, Packaging करते हैं। The pharmaceutical products are direct contact with the containers and closures. मतलब इसमें यह बोला जा रहा है कि जो Pharmaceutical प्रोडक्ट जो रहता है वो किससे कौन किसके कॉन्टेक्ट में रहता है, डायरेक्टली कंटेनर्स एंड जो क्लोजर रहता है उसके कॉन्टेक्ट में रहता है। जैसे हम लोग आ, कोई सा भी डोसेस फॉर्म देखते हैं, जैसे कोई सा भी ड्रग देखते हैं तो जैसे उसको Packaging जैसे देखते हैं, है ना, जैसे टेबलेट को जैसे Packaging का, टेबलेट का Packaging जैसे देखते हैं तो वो डायरेक्टली किससे कनेक्ट रहता है, उसके जो कंटेनर जो रहते हैं ना, जो कंटेनर्स रहते हैं उससे वो डायरेक्टली कांटेक्ट में रहता है। जैसे हम लोग कोई सा जैसे ड्रग जैसे लें, डिब्बे में जैसे रहता है ना, डिब्बे में जैसे रहता है, तो वो ड्रग उसकी कंटेनर्स में भर दिए जाते हैं उसके अंदर। तो इस तरीके से एक कंटेनर्स में डाल दिया जाता है, है ना, जैसे टेबलेट हो गया, है ना, कैप्सूल हो गया, तो उसको जैसे एक ग्लास कंटेनर या फिर प्लास्टिक के कंटेनर रहते हैं, इसमें उसको स्टोर कर दिया जाता है। तो ये एक तरीके से डायरेक्टली उसके कांटेक्ट में आ रहा है। डायरेक्टली कांटेक्ट में मतलब कि क्या बोला जा रहा है कि जैसे कोई ये हमारा टेबलेट बोल सकते हैं, ये हमारा टेबलेट है एंड इसके ऊपर जो कवर किया जाता है उसको डायरेक्ट कंटेनर यानी कि डायरेक्ट कांटेक्ट में आना बोल सकते हैं, उसको डायरेक्टली जो कांटेक्ट में आता है यानी कि इसको बोलते हैं प्राइमरी बोल सकते हैं, प्राइमरी Packaging बोल सकते हैं। तो उसी को बोला जाए कि direct contact with containers and closures, वो डायरेक्टली कांटेक्ट में रहता है कंटेनर और क्लोजर्स के। तो एक तरीके से इस, इस तरीके से ये Packaging होता है। <clears throat> तो Packaging के भी कुछ क्वालिटीज़ होने चाहिए, कंटेनर्स के कुछ क्वालिटीज़ होने चाहिए। अगर Packaging कर रहे हैं इस किसी भी ड्रग को तो उसके कुछ क्वालिटी रहते हैं कंटेनर्स के। तो उसके बारे में थोड़ा देखते हैं कि क्या बोला जा रहा है। तो फर्स्ट जैसे देखते हैं, withstand wear and tear during normal handling. मतलब ये बोला जा रहा है कि जैसे हम लोग किसी ड्रग को हैंडलिंग कर रहे हैं, है ना, जैसे कि कोई सा कंटेनर लिए, है ना, जिसमें हमारा ड्रग जो है वो उसमें स्टोर है, तो हम लोग वो कंटेनर जैसे ले रहे हैं तो नॉर्मली हैंडलिंग से वो टूटना फूटना नहीं चाहिए। तो ये एक क्वालिटी उसमें होना चाहिए कि वो टूटे फूटे मत, अच्छे से स्ट्रांग रहे, है ना। इलिगेंट अपीयरेंस होना चाहिए and help in maintenance the stability of product. मतलब वो क्या करे, हेल्प करे मेंटेनिंग को, उसको रखे, मेंटेनिंग रखे, है ना, किसी भी यानी कि जो ड्रग हम लोग उसके अंदर जो भराया हुआ है, जो उसमें स्टोर किया गया जो ड्रग है, उसकी जो स्टेबिलिटी हो वो क्या अच्छे से उसको मेंटेन करके करके रखे, ऐसा कंटेनर हम लोग को यूज करना चाहिए। And making of container must be non toxic. अब जो कंटेनर हम लोग यूज कर रहे हैं वो ड्रग को टॉक्सिसिटी कॉज ना कराए, ये हमको थोड़ा सा उसकी क्वालिटी पे देखना चाहिए कि अगर वो कोई सा कंटेनर जो है वो अगर टॉक्सिक, टॉक्सिसिटी कॉज करा है तो उस टाइप के कंटेनर को हम लोग को यूज नहीं करना चाहिए, नहीं यूज किया जाता है ना, ताकि हमारा जो ड्रग है वो अच्छे से यानी कि वो सेफ रहे जो हमारा ड्रग है वो। तो इसलिए इस तरीके से कुछ इसके क्वालिटीज जो हैं वो देखे जाते हैं कंटेनर्स के, है ना। एंड आगे जैसे देखते हैं तो टाइप ऑफ कंटेनर्स देख लेते हैं। अभी हमने देखा कि डेफिनेशन क्या होता है, यानी Packaging क्यों किया जाता है एंड उसके क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, किस चीज़ में हमारा जो कंटेनर हम यूज़ कर रहे हैं उसमें क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, ये हमने पढ़ा है। देन इसके बाद जैसे हम लोग देख रहे हैं कि इसके टाइप्स क्या क्या रहते हैं, कंटेनर्स के कितने टाइप से आते हैं जो कंटेनर हम लोग यूज़ करते हैं वो। तो इसमें हम लोग फर्स्ट जैसे देखें तो सिंगल डोज कंटेनर हो गया, है ना। सिंगल डोज कंटेनर मतलब मतलब कि क्या, कि हम लोग उसको एक ही बार यूज कर सकते हैं, उसको सिंगल डोज कंटेनर बोला जाता है। This containers use to supply only one dose of medicament. हम लोग जिस कंटेनर का जैसे यूज कर रहे हैं ऐसा कंटेनर जिसको हम लोग एक ही बार उस डोज को ले सकते हैं, बस दोबारा उसको हम लोग और नहीं ले सकते हैं ना, तो उस टाइप के कंटेनर को सिंगल डोज कंटेनर बोला जाता है, जिसमें एक ही बार उसको लिया जाता है। जैसे पेरेंटल प्रोडक्ट्स में आते हैं, जैसे एम्प्यूल्स एंड वायल्स जो रहते हैं, ये सिंगल डोज कंटेनर रहते हैं। अब जैसे एंड सेकेंड जैसे देखें मल्टी डोज कंटेनर के बारे में, तो मल्टी डोज कंटेनर मतलब क्या हो रहा है, this containers allow the withdrawal of the dose at various interval without changing the strength, quality or purity of remaining portion. These containers hold more than one dose and are used for injectables. मतलब इस टाइप के जो कंटेनर रहता है, जो मल्टी डोज कंटेनर रहता है, इसमें एक से हम लोग दो बार ऐसे बोल सकते हैं, यानी कि एक से ज़्यादा बार हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें उस कंटेनर का यूज़ कर सकते हैं, मतलब उस डोज को हम लोग ले सकते हैं, एक से ज़्यादा बार हम लोग उस डोज को ले सकते हैं बोल सकते हैं। तो ये एक तरीके से इंजेक्टेबल जो प्रोडक्ट्स आते हैं, इंजेक्टेबल जो डोसेस फॉर्म आते हैं, उसमें ऐसा इस टाइप का होता है, जो मल्टी डोज कंटेनर रहता है वो यूज़ किया जाता है ना। तो उसमें फर्स्ट जैसे देखें वायल्स जो रहते हैं, ये क्या रहता है, एक तरीके से मल्टी डोज कंटेनर रहता है, इसमें एक से दो, एक से ज़्यादा बार हम लोग इसमें से ले सकते हैं। जैसे कि कोई सा इंजेक्शन के फॉर्म में, कोई सा लिक्विड के फॉर्म में जो आता है ना, बॉटल में जो रहता है, एक तरीके से मल्टी डोज कंटेनर बोल सकते हैं उसको, जिससे हम लोग दो तीन बार भी ले सकते हैं, एक से ज़्यादा बार ले सकते हैं।
इसमें ये भी बोला जा रहा है कि जैसे हम लोग उसमें से एक से ज़्यादा बार अगर ले भी रहे हैं तो उसमें कुछ चेंजेस नहीं आएंगे, उसके स्ट्रेंथ में, क्वालिटी एंड प्योरिटी में उसमें कुछ चेंजेस नहीं आते हैं, है ना। तो ये एक मल्टी डोज कंटेनर का एक एडवांटेज बोल सकते हैं कि उससे एक से ज़्यादा बार हम लोग उसमें से ले सकते हैं। एंड थर्ड जैसे देखें light resistance container. Light resistance container से नाम से पता चल रहा है कि वो लाइट को, आ, लाइट को जैसे लाइट जो आता है, है ना, लाइट के कारण क्या होता है, हमारा जो कुछ ड्रग है उसमें डिफेक्ट्स आने लग जाते हैं, तो उसके लिए लाइट रेसिस्टेंस कंटेनर उसको रेसिस्ट करने के लिए, है ना, तो this containers protect the medicament from harmful effect of light. If जो लाइट के कारण हार्मफुल इफेक्ट आ रहा है हमारे मेडिकामेंट में, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए लाइट रेसिस्टेंस कंटेनर का यूज किया जाता है। यूज टू फोटोसेंसिटिव मेडिकामेंट, ये इस टाइप का जो कंटेनर रहता है, लाइट रेसिस्टेंट कंटेनर जो रहता है, इसमें इस टाइप का कंटेनर जो है किसके लिए यूज किया जाता है, जो फोटोसेंसिटिव, जो फोटोसेंसिटिव मेडिकामेंट जो रहते हैं उस चीज के लिए इसका यूज किया जाता है। जो लाइट के लिए क्या बोल सकते हैं, लाइट में थोड़ा सा भी अगर ज्यादा लाइट आ रहा है तो उससे, उससे क्या होता है, हमारा मेडिकामेंट अगर खराब होने लग जा रहा है तो उस टाइप का जो मेडिकामेंट रहेगा तो उसके लिए लाइट रेसिस्टेंस कंटेनर का यूज किया जाता है। अब नेक्स्ट जैसे देखते हैं फोर्थ नंबर का will close container आता है। Will close container मतलब इसमें क्या बोला जा रहा है, this medicament protect the contents from loss during transportation, handling, storage and sale. मतलब will close container कैसा रहता है, उसको पूरी तरीके से हमारा जो मेडिकामेंट रहता है उसको कवर्ड करके रखता है, ताकि हम लोग अगर ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं, हैंडलिंग कर रहे हैं, स्टोरेज करके रख रहे हैं, सेल कर रहे हैं, तो उसमें हमारा जो कंटेंट है वो लॉस मत हो, खत्म मत हो, तो इसलिए will will closed container का यूज किया जाता है। Air tight container fifth five number में हमारा आता है air tight container. Air tight container क्या होता है, this containers protect the product from dust, moisture and air. It is also called hermetic containers. मतलब इसमें क्या बोला जा रहा है कि इस टाइप के जो कंटेनर रहता है, एयर टाइट जो कंटेनर रहता है, ये पूरी तरीके से प्रोटेक्ट करके रखता है किससे, डस्ट से, मॉइस्चर से एंड एयर से, है ना। इससे हमारा कंटामिनेशन आने के चांसेस हो सकते हैं, तो इससे बचाने के लिए एयर टाइट कंटेनर का यूज किया जाता है। अब इसको और क्या बोला जाता है, हर्मेटिक कंटेनर्स भी बोला जाता है एयर टाइट कंटेनर्स को। एंड सिक्स नंबर में जैसे देखें तो टाइट क्लोज्ड कंटेनर, ये पूरी तरीके से टाइट रहता है, क्लोज रहता है, इस टाइप के कंटेनर को टाइट क्लोज्ड कंटेनर बोला जाता है। इसमें कुछ क्या बोला जा रहा है आगे देखते हैं। This containers protects the contents from contamination by liquid, solid और वेपर्स। मतलब इस टाइप का जो कंटेनर रहता है, टाइट क्लोज्ड कंटेनर जो रहता है, इसमें जैसे क्या चीज को प्रोटेक्ट करने के लिए बोल रहा है, कंटामिनेशन हो गया, लिक्विड, सॉलिड और वेपर्स, इस टाइप के जो कंटामिनेशन अगर उसमें आ रहे हैं तो इसको बचाने के लिए टाइट क्लोज कंटेनर का यूज किया जाता है। This containers Must be capable for being tight reclosed after use. मतलब इसमें क्या बोला जा रहा है कि इस टाइप के जो कंटेनर रहता है, है ना, इसमें हम लोग इसको खोल के और उसमें रिक्लोज कर सकते हैं और उसमें लगा सकते हैं ना ये चीज, यानी कि उसमें उसमें जैसे उसको यूज करके भी हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, रिक्लोज कर सकते हैं ना, उसको और बंद कर सकते हैं। तो इस टाइप के इस टाइप के जो कंटेनर तो रहता है उसको टाइट क्लोज कंटेनर बोला जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग जैसे देखें तो गैस सिलेंडर जो रहता है एक तरीके से पूरी तरीके से कवर्ड रहता है, टाइट रहता है एंड क्लोज्ड कंटेनर रहता है, है ना। इससे यानी कि जो हवा है वो बाहर भी नहीं जाता है एंड इससे अंदर भी नहीं जाता, ऐसा बोल सकते हैं। तो एक, एक तरीके से पूरी पूरी तरीके से क्लोज्ड रहता है। तो एक तरीके से इसका हमारा एग्जाम्पल हो जाता है गैस सिलेंडर, है ना। तो ये हमारा टाइट क्लोज कंटेनर हो जाता है। एंड जैसे आगे जैसे देखते हैं सेवन्थ सेवन्थ नंबर में जैसे देखें तो सेवन्थ नंबर में आता है tamper evident container. This containers are fitted with a device and medicament. मतलब हमको क्या बोला जा रहा है कि ये जो कंटेनर रहता है ये किससे कांटेक्ट में रहता है, किससे किसके फिटेड यानी कि उसके किसके कांटेक्ट में रहता है, मेडिकामेंट में एंड डिवाइस के कांटेक्ट में रहता है ये जो कंटेनर जो रहता है वो। तो the renewals irreversible whether the containers has been open. अब जैसे वो जो कंटेनर जो रहता है, इस टाइप का जो कंटेनर रहता है, एक तरीके से क्या बोल सकते हैं, अगर कोई इस कंटेनर को खोल लिया है तो हमको ये चीज़ पता चल जाएगा कि वो यूज़ हो चुका है, वो कंटेनर है ना, वो प्रोडक्ट है जो यूज़ हो चुका है। जैसे फॉर एग्जांपल जैसे देखें तो कोई सा ऐसा कंटेनर जैसे कभी देखे होगे कि ऐसा कंटेनर आता है जो एक तरीके से उसमें लॉक बना रहता है, है ना, जिसको हम लोग निकालते हैं ऐसा, है ना, पकड़ के उसको निकालते हैं तो उसके बाद हम लोग उसको री और लॉक नहीं कर सकते। तो इससे हम, हम हमको क्या पता चलता है कि वो एक बार निकल गया तो वो निकल गया, दोबारा वो लगने वाला नहीं। तो इससे ये पता चलता है कि वो खुल चुका है ना, वो यूज़ हो चुका है, उसको दोबारा हम लोग क्या नहीं कर सकते, फिक्स नहीं कर सकते। तो इस तरीके से उसको क्या बोला जाता है, टेम्पर एविडेंट कंटेनर बोला जाता है। ठीक है, अब इसके बाद जैसे नेक्स्ट जैसे देखते हैं एट नंबर में, तो एक एरोसॉल कंटेनर आता है। एरोसॉल यानी कि जो गैसियस फॉर्म के जो ड्रग रहते हैं ना, उसको स्टोर करने के लिए एरोसॉल कंटेनर का यूज किया जाता है। सो फ्रेंड, इस तरीके से आज का क्लास हम लोग कंप्लीट करते हैं। आई होप आप लोग को थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा होगा आज का वीडियो। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए। Thanks for watching this video.